सो ग्रीटिंग्स टॉल आफ यू एलो एर्यवन वेलकम तो दा एक्जाम कैसल एंड टूदे वी आर गोइंग तो लूक एट अवर डेली करन्ट अफेर्स फ्रॉम फर्स्ट मार्च 2021 आज के वीडियो में हम लोग देखेगे एक मार्च दो हजार एक किस के आपके इंपोर्टन करन्ट अफेर्स स्टार्ट करते हैं हमारा सेशन ओके तो हमारी आज की सबसे इंपोर्डेंट न्यूज है प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी टेक्स फर्स्ट डोज ओफ कोविड-19 वैक्सीन है ओके को एक्सीन तो इसका जो फर्स्ट डोज है वह आज हमारे प मोदी जी से और प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी ने फर्स्ट डोज लिया है को एक्सीन का एट एम्स न्यू डेली ओके को एक्सीन जानते हैं हम लोग कि इंडिया मेड वैक्सीन है और कोविड-19 के लिए हाईली यूसफूल है तो को एक्सीन से जुड़े भारत बायो टेक ने और ICMR ने और ICMR आपका है इंडियन काउंसील ओफ मेडिकल रिसर्च तो इंडियन काउन्सील ओफ मेडिकल रिसर्च सो ICMR आपको ध्यान में रखना है फुल फॉर्म भी पूछ सकते आप से भारत बायोटेक और ICMR दोनों ने मिला कर कोएक्स इनको डेवलप किया है उसके बाद में नेक्स्ट इवेंट देखलो नेक्स्ट इवेंट है हमारा आज का Reserve Bank of India that is RBI has projected India's growth forecast of 10.5% for the year 2022 2022 के लिए इंडिया का जो growth forecast है तो RBI ने that is Reserve Bank of India ने predict किया है at 10.5% तो यह जो भी growth forecast होते है ओके various agencies से और यह तो Reserve Bank of India ने दिया है तो आपको इनके percentages पता रहना चाहिए so 10.5% की growth रहेगी so ऐसा prediction है RBI का for the year 2022 तो आप इसे note करके रखो इसके बाद में next event देख लो विनेश फोगाट wins the gold medal in women's 53 kg category at Ukraine wrestling ओके so यह उक्रेन में wrestling का recently event conclude हुआ है तो उसमें विनेश फोगाट ने women's 53 kg category में इंडिया के लिए gold medal जीता है ओके so एक काफी proud news है proud moment है इंडिया के लिए ओके so विनेश फोगाट का नाम आपको ध्यान में रखना है इन्होंने जीता है gold medal under 53 kg women's category ओके और यह event हुआ था यूक्रेन में so जब भी किसी country की बात होती है तो हम static gk के point of view से important points में discuss करते है like capital and currency ओके so इसका जो pronunciation है आप देख सकते हो okay इसे simply revenue भी कहते है okay so Ukrainian revenue यह currency है यूक्रेन की और capital जो है यूक्रेन की so यह है किये हो okay so किये हो काफी important city है और जैसे अगर आप football को follow करते हो तो आप देखते हो कि यूएफा चैंपियन्स लिग में डिनामो कियो नाम से team भी है इनकी okay so आपको capital और currency ध्यान में रखना है यूक्रेन की so काफी important info है static gk के point of view से next event discuss कर लेता है new president and chief technology officer okay CTO जिसे short में कहते है of AU small finance bank तो यह आपको बताना है AU small finance bank के आपको new president और chief technology officer का नाम बताना है तो इनका नाम है शरद गोकलानी okay so शरद गोकलानी इनका नाम आपको ध्यान में रखना है important appointment है और जितनी भी important appointments होती है so यह काफे ज़्यादा important है आपके upcoming competitive examination के point of view से okay उसके बाद में next news देख लो आज की तरुन बजाज gets additional charge of department of revenue okay so department of revenue का additional charge कीने मिला है तो उनका नाम है तरुन बजाज okay so तरुन बजाज इनका नाम आपको ध्यान में रखना है और इने मिला है additional charge of department of revenue okay so यह थे हमारे आज की important current affairs एक बार फिर से revise कर लेते हैं सबसे पहले हमने देखा कि प्राइम मिनिस्टर शी नरेंद्र मूदी जी ने first dose लिया है कोवेक्सिन का 8 m's new daily ओके और कोवेक्सिन को develop किया है ICMR और भारत बायोटेक ने ICMR है आपका Indian council of medical research okay उसके बाद में next news हमने देखी कि Reserve Bank of India ने for the year 2022 के लिए इंडिया का growth forecast predict किया है at 10.5% उसके बाद में हमने देखा कि विनेश फोगाट को gold medal मिला है under women's 53 kg category at Ukraine wrestling event और Ukraine की capital और currency है Ukrainian revenue और capital है वहाँ की Kiev तो यह आपको धान में रखना है उसके बाद में new president and CTO that is Chief Technology Officer of AU Small Finance Bank तो इनका नाम आपको बताना है कि AU Small Finance Bank के new president और CTO कोन मन है तो उनका नाम है शरद गोकलानी और in the end हमने देखा कि Department of Revenue का additional charge है तो यह मिला है तरुन बजाज इने तो यह थे हमारे आज के important current affairs I hope वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कर दो वीडियो को शेयर कर दो अपने friends के साथ साथी साथ सब्सक्राइब कर दो हमारे चैनल exam castle को और अगर आप यह वीडियो इंस्टाग्राम पर देख रहे हो IGTV पर सो डू फॉलो अवर इंस्टाग्राम पेज वोकैब कैसल ओके और वोकैब कैसल पर एक announcement में और कहना चाहूगा कि आज से हमारी डेली जीके की सीरीज भी IGTV पर पब्लिश होते रहेगी ओके सो यूट्यूब चैनल और IGTV दोनों जगा पर आपको जीके का content मिलेगा बट फिर भी मैं कहूगा कि आप यूट्यूब चैनल को भी subscribe कर लो because IGTV पर एक time limit है वीडियोस की जो वीडियोस का duration होता है और यूट्यूब पर एक्चुली हम लोग जो lengthy वीडियोस है हमारे about one hour, one and half hour up to two hours तो वो वीडियो हम लोग post करते हैं यूट्यूब पर but vocab castle पर आपको daily notifications भी मिलते रहते हैं कि आज कौन सा वीडियो आने वाला है तो जो लोग यूट्यूब पर हमारे यूट्यूब पर हमारे subscribers है तो वो हमारे vocab castle के page को इंस्टा पर follow भी करतो सो दाट उन्हें notification beforehand मिलते रहे हैं ओके सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक बबबाई टेक केर और आई विश यो आल दे वेरी बेरी